तो क्या आपको भी मीटिंग्स में बोलने से डर लगता है, कॉन्फिडेंस नहीं आता है या फिर अ, जब आप मीटिंग्स में जाते हैं तो कुछ बोल नहीं पाते, कंट्रीब्यूट नहीं कर पाते हैं? तो मैं आपको दो ऐसी चीज़ें, दो ट्रिक्स बताता हूँ जो आप यूज़ करेंगे over a long period of time, आपकी कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा और आप लोगों का आप पे ओपिनियन भी बढ़ेगा। ठीक है? Number one, the concept is called paraphrasing. So paraphrasing का क्या है कि ये this is clubbed with active listening. तो जब आप पैराफ्रेजिंग करेंगे तो आपको एक्टिवली दूसरे की बात सुननी पड़ेगी। तो जैसे कोई प्रेजेंटेशन दे रहा है, ठीक है, या फिर कोई बात कर रहा है, किसी ने कोई point they put forward a point, right? तो आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने बहुत ध्यान से एक एक नोटबुक लेके बैठना है और उसके जो मेन पॉइंट्स हैं आप उसे सुनना है, आपको उसको जवाब नहीं देना है, आपको उसको सुनना है और उसके जो मेन पॉइंट्स हैं उसने जो बोला वो लिख लेने हैं। और जब वो ख़त्म हो जाए तो आपको उनको बोलना है कि अब मैं आपको, आप उनको वापस बोलेंगे कि just so that I make sure I understand what you said, let me tell you my understanding of what you just said, right, and please correct me if I am wrong. और फिर आपको वो जो पांच चीज़ें हैं, छह चीज़ें जो भी आपने नोट्स लिखे हैं मेन पॉइंट्स, वो आपको उन्हें वापस बता देने हैं। अब ये जब आप करेंगे ना तो इससे दो या तीन चीज़ें होंगी। एक तो उनको समझ में आ गया कि आप उनकी बात सुन रहे थे, तो आपकी रिस्पेक्ट और ट्रस्ट बन गया। एक तो सबसे पहली बात ये हो जाएगी कि they will be very happy that you basically took them seriously and you were listening to them, ठीक है। दूसरा, आपको वो उनको एक और चीज़ जो उनको लगेगी वो है कि आपको वो जो कॉन्सेप्ट जो वो बात कर रहे थे, जो क्वेश्चन जो उन्होंने पूछा था, उसके जो नुआंसेस हैं, जो मेन पॉइंट्स हैं, वो आपने समझ लिए हैं। और इवन if आपके पास उस समय आंसर ना हो, आप वो जाके एटलीस्ट वो आंसर ढूंढ के ले आएंगे, उनको इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा। और तीसरा, आपने ऑब्वियसली बात करी मीटिंग में, कंट्रीब्यूट किया और आपने उनकी जो इतन जो भी उन्होंने बोला उसको एक सक्सेंट वे में उनसे ही नहीं शेयर किया, और भी जो लोग हैं उनको भी बताया, तो वो जो बाकी लोग थे उनके सामने भी आप, उनकी आंखों में भी आपकी रिस्पेक्ट बढ़ जाएगी। नंबर वन ये ये आप, it's very easy to execute, you should always do this. Number two is asking good pointed questions. So जब कोई बात कर रहा हो तो आप उनकी बात सुने, अच्छे से सुने और कुछ दो या तीन क्वेश्चंस ऐसे लिखें जो आपके दिमाग में आए उनकी बात सुनने के बाद, और वो क्वेश्चंस बहुत स्पेसिफिक पॉइंटेड क्वेश्चंस आप अपना हाथ रेज करके या अपने जब आप जब आपका नंबर आए तो आप वापस उनसे वो क्वेश्चंस पूछ लें, क्लैरिफाई कर लें चीज़ों को। जब आप ये करेंगे तो इन मोस्ट केसेस एक, आप सबकी हेल्प करेंगे मीटिंग में बेसिकली और क्लैरिटी लाने के लिए। टू, आप उस जो दूसरा बंदा उधर बैठा है उसको ये रियलाइज कराएंगे कि आपने उसके जो उसका स्टेटमेंट था उसके बारे में सु, सुना उसे पहले तो और उसके बारे में सोचा डीपली सोचा और उसके बाद आपने ये कुछ नुआंस क्वेश्चंस वापस पूछे। तो ये जो दो चीज़ें हैं ये आप कभी भी अपनी मीटिंग्स में एग्जीक्यूट कर सकते हैं। इनसे आपको बोलने का कॉन्फिडेंस आएगा, इनसे आपको सोचना नहीं पड़ेगा कि क्या बोलूं और इनसे आपको एक ट्रस्ट फैक्टर बिल्ड हो जाएगा जिससे आप ओवर टाइम आप उन मीटिंग्स में वापस कंट्रीब्यूट करना शुरू कर सकते हैं। Thank you.